दोस्तों, ये हमारा realme 3 का फ़ोन है और इस फ़ोन में प्रॉब्लम ये है कि ये रियलमी के लोगों पे ही बार बार बंद होता है और चालू होता है। ये पूरा फ़ोन हमारा चालू होता ही नहीं है, ओनली रिबूट रिस्टार्ट पे ये रुका रहता है। तो ये प्रॉब्लम को हम कैसे फिक्स करेंगे, यानी कैसे ठीक करेंगे प्रॉब्लम, इसी के बारे में इस वीडियो में बता रहा हूँ। तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। तो दोस्तों, सबसे पहले ये हमारा जो मॉडल होता है, इसका फ्लैश फाइल को हम डाउनलोड कर लेते हैं और डाउनलोड करने के बाद डेस्कटॉप पर रखते हैं। और ये आप लोग अभी Flashing देख रहे हैं, जो भी मैं ऑनलाइन इस फ़ोन को भी फ्लैश कर रहा हूँ। तो इसको हम ऑनलाइन फ्लैश करते हैं flash file download हो जाने के बाद। जब ये हमारा पूरा प्रोसेस कंप्लीट हो जाता है तो उसके बाद हम फ़ोन को चेक करते हैं कि हमारा प्रॉब्लम रिजॉल्व हुआ है कि नहीं हुआ है। तो ये जो ऑनलाइन Flashing होती है, ये आप लोग किसी भी एजेंट के थ्रू करवा सकते हैं, या तो ऑलरेडी डिस्क्रिप्शन में मैंने नंबर दे रखा है, वहाँ से भी कांटेक्ट करके आप लोग करा सकते हैं। तो ये हमारा भी ऑनलाइन Flashing चल रहा है और ये Flashing समथिंग छः से सात मिनट तक चलता है। Flashing थोड़ा सा इसका लंबा होता है। जब ये पूरा कंप्लीट Flashing हो जाएगा तो ग्रीन कलर की लाइन चल जाती है, जैसे आप लोग देख सकते हैं अभी स्क्रीन पे ये ग्रीन कलर का पट्टी अभी आ गया है। इसका मतलब कि हमारा फ़ोन कंप्लीट फ्लैश हो चुका है। और इस फ़ोन को अभी हम ऑन करके प्रॉपर चेक करेंगे कि पूरा ऑन हो, हुआ है कि नहीं हुआ है। तो अभी ये हमारा realme 3 का फ़ोन है और आप लोग देख सकते हैं कि ये हमारा पूरा फ़ोन अभी ऑन हो चुका है। और इस फ़ोन को भी हम स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ाएंगे। यहाँ पे हम इंडिया सेलेक्ट करेंगे और नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे, फिर नेक्स्ट करेंगे, फिर स्किप का ऑप्शन आ जाएगा, फिर नेक्स्ट करेंगे और मोर पे क्लिक करके एक्सेप्ट करेंगे। तो ये हमारा पूरा फ़ोन प्रॉपर तरीके से ऑन हो जाता है। क्योंकि ये हमारा फ़ोन पहले ऑन नहीं हो रहा था, ओनली रियलमी के लोगों पे ही चालू बंद हो रहा था। तो इसको हमने अभी ऑनलाइन फ्लैश कर दिया है और फ्लैश करने के बाद ये हमारा पूरा फ़ोन अभी ऑन हो चुका है। आप लोग देख सकते हैं स्क्रीन पे, ये हमारा realme 3 का फ़ोन है और ये प्रॉपर अभी ऑन हो चुका है। पहले ये Hang On लोगो पे था, रिबूट रिस्टार्ट हो रिबूट रिस्टार्ट हो रहा था। तो इस तरीके से हम ऑनलाइन Flashing करके अपनी प्रॉब्लम को रिजॉल्व कर सकते हैं। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you friends.